बॉनिंग एंड जहीन दोस्तों आज मैं आपसे स्टुडेंट्स का रिव्यू करवाने वाला हूँ जो की टेक्निकल में सिलेक्टेड हैं ठीक है एक्सिलेंट रनी है दोस्तों इनका बट यहाँ पर एक चीज आप ध्यान रखेगा इन भाई का यहाँ देख सकते हैं यह एक इनका एक्सिलेंट में दोड है ठीक है एक एक नमबर यहाँ देख सकते हैं अब यहाँ पर इन भाई ने आपको एक मैसेज दिया है इस वीडियो के माधियम से प्लीज जरूर सुनेगा क्योंकि टेक्निकल वाले बच्चों के साथ भी यह प्रोब्लम हो सकती है देखे यह इनको मौन तीन बजए के संथिंग करी इनोने ठीक है उसके बाद जो भी प्रॉसेस थी अंदर गए डोकुमेंट चेक बाद आप फाइल में लगें फाइल के बाद आपकी टेक्निकल ट्रेड सा ठीक है उसके बाद сил के इनका कितने का बेज बना कितना excellent मारा कितने बच्चे लिए technical में इन से ही जानेंगे उसके बाद किस region से ये भार हुए हैं और क्या को गलती ना करें कि आप इन आगे आने वाले time में बच सकते हैं क्योंकि अगर आप physical excellent भी मारते हैं technical में और अगर ये चीज नहीं करी आपने तो आप technical में physical में भार हो स पूरी बात है और बहुत अखरती है दोस्तों ऐसे बहुत सारे बंदे हमने नाखपूर में भी देखे जो silly सी mistake की वज़े से बाहर हो रहे हैं प्लीज आप इसी गलती ना करें हम इनसे ही जानेंगे कि क्या रहा इनका और किस वज़े से बाहर हुए सो आपका सूब नाम बत लगा पाया और सटी भी में मैंने किया कि फैर को फॉल्ड कर दिया था तो पैर फॉल्ड की वज़ए से उन्होंने आउट कर दिया कि ऐसा नहीं चलता है और बाकरी मैंने NCCB की थी आर्मी के लिए कि मैं आर्मी जोइन करूंगा यह सपना था मेरा शुरुआ से और मेरी ला पास्ट भरती थी है ठीक है और देख सकते हैं आप एक्सिलेंट ग्रूप में दोड़े हैं एक्सिलेंट रुनिंग मारी है रिजन है बाहर होने का सिप यह है कि यह बीम नहीं लगा पाए हैं ठीक है और कहीं नहीं बीम की वज़ए से इन्होंने पांच बीम तो पूरे में फिजिकल के नंबर नहीं जुडते हैं रिटन बहुत माइने रखता है प्लस जो भाई हैं इनका एंसी सी सर्टिपिकेट से ओल्डर है वित आर डी सी है तो शोर मेरिट में नाम डेम शोर था ना बट कहीं ने कहीं लास्ट भरती भी थी बड़ा अफसोस होता है भाई कि इस तरीके से जब बंदा लास्ट भरती और सारी महनत है इनके बास सारे डोकुमेंट्स होने के बावजूद रह गए हैं तो हम यही प्रे करेंगे इनके भाईश्य के लिए ब्राइट फ्यूचर के लिए भगवान से कि आगे इनको और अच्छा मुका दे किसी और अधर फ करते हैं मैं भी समझ रहा हूं इनकी जो फिलिंग से तो गलती ना करें बीम भी पूरा लगाएं टेक्निकल से भी हो तो क्वालिफाइंग छे बीम आपको लगाना है ठीक है और क्या मैसेज देंगे भाई यहां पर भरती के रिगाटी ग्राउंड में टाइमिंग फूल दे यहां पर भी वही बात निकल के आ रही है कि भाई अगर आप 5-45 के अंदर आने का पूरा दम रखते हैं तो पूरे 100 में से 100 बच्चे ले सकते हैं पूरा टाइमिंग दिया जा रहा है इनी के जबानी से आप सभी को मैसेज हैं आप बिल्कुल इस हिसाब से त्यारी करें कि आप 5-30 तक तो टाइमिंग एटलिस लाने की कोशिश करें ठीक है आप जीडी में हो ट्रेडमें में हो टेक्निकल ओक लर्क हो चाहे एने हो आपको बिल्कूल मौका मिलेगा मेरिट में आने के लिए